पालगर महराश्ट्र में हुई दो सादूमों की हत्या बहुत ही निंदनी अपराद है मानवता को शर्म सार कर देने वाली ये घटना बहुत ही लज्जित कर देने वाली है महराश्ट्र में बाला साइब ठाकरे हिंदू रदय समराट के नाम से जाने जाते रहे अगर कोई हिंदुत्व के खिलाफ आवाज उठती थी तो शेर की तरह दाड़ते थे क्या पता क्या हो गया है मानवता को? क्या हो गया है आज के मानव को कि एक सत्तर वर्ष के वृद्ध अपने पिता और दादा के समान सम्मुक दिखा हुआ उनका चेहरा भी शर्मसार और लज्चित नहीं करता वो हाथ उनके कांपते नहीं है इतनी निर्मम हत्या करते हुए कार्यवाई जल्दी होनी चाहिए और तटस्त पूर्ण होनी चाहिए इस खटना के साथ हम दूसरी बात भी जोडेंगे नर्मदा तटपर वेदव्यास की तपस्थली वहाँ पर एक गौशाला और नर्मदा परिक्रमावासियों के लिए बनाई गई एक कच्ची जोपडी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जब आवाहन किया था पाच तारिक को रात्री को नौ बजे नौ मिनट के लिए दिये जलाये जाये पूरे देश में और उस समय कुछ असमाजिक तत्वों ने उस नर्मदा परिक्रमावासियों की जोपडी को आग लगा दी इस तरह से कई मिनटों तक वो जोपडी जलती रही वैसे तो हमारा देश ऐसे तपस्वियों की सेवा करता रहा है ऐसे ऐसे सत्पुरुशों को निर्दोश व्यक्तियों को सताए जाने के बाद कारिवाई नहीं करती क्यूं इतनी आकरामकता है क्यूं इतनी हिंसा प्रवृत्ती है क्यूं आखिर मानव मानव के एक रक्त का प्यासा हो रहा है पर इस बार जिन पत्रकारों ने वास्तविक्ता सत्य घटना दिखाने की कोशिश की है उनको हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं महराष्ट्र की मुख्यमंत्री से हम अपील करते हैं कि बाला साहिब ठाकरे का महराष्ट्र उस भागवे का सम्मान करता हुआ दिखना चाहिए